हिसार लोकसभा से भाजपा प्रत्याशी रणजीत चौटाला के इस्तीफा मंजूर होने के बाद ही वह नामांकन दाखिल कराएंगे। खास बात यह है कि पंडितों ने नामांकन की तारीख भी इस्तीफे के फिजिकल वेरिफिकेशन के बाद की निकाली है, यानी 30 अप्रैल को रणजीत चौटाला विधानसभा में पेश होंगे और 2 मई को नामांकन दाखिल कराएंगे। हरियाणा में 29 अप्रैल को नामांकन प्रतिक्रिया शुरू हो, जो 6 मई तक चलेगी। 4 और 5 मई को नामांकन दाखिल नहीं हो पाएंगे क्योंकि इस दिन शनिवार और रविवार के कारण अवकाश रहेगा। वहीं भजनलाल परिवार अब भी आस लगाए बैठा है कि रणजीत के इस्तीफे में किसी तरह के अड़चन आए और भाजपा का टिकट उनके खाते में आ जाए। वहीं रणजीत चौटाला पूरी तरह आश्वस्त हैं कि उनका इस्तीफा मंजूर हो जाएगा और 30 अप्रैल को विधानसभा में जाना महज एक औपचारिकता ही होगी। तो इस वक्त चुनावी माहौल में गर्मा गर्मी काफी ज्यादा फैली हुई है, किसको टिकट मिलेगी या किसको टिकट नहीं मिलेगी ये तो अब वक्त ही बताएगा। और हरियाणा की सियासत में इस वक्त अलग ही भूचाल आया भी दिखाई दे रहा है। हिसार लोकसभा से भाजपा प्रत्याशी रणजीत चौटाला के इस्तीफा मंजूर होने के बाद ही वह नामांकन दाखिल कराएंगे। खास बात यह है कि पंडितों ने नामांकन की तारीख भी इस्तीफे के फिजिकल वेरिफिकेशन के बाद की निकाली है, यानी 30 अप्रैल को रणजीत चौटाला विधानसभा में पेश होंगे और 2 मई को नामांकन दाखिल कराएंगे। हरियाणा में 29 अप्रैल को नामांकन प्रतिक्रिया शुरू हो, जो 6 मई तक चलेगी। 4 और 5 मई को नामांकन दाखिल नहीं हो पाएंगे क्योंकि इस दिन शनिवार और रविवार के कारण अवकाश रहेगा। वहीं भजनलाल परिवार अब भी आस लगाए बैठा है कि रणजीत के इस्तीफे में किसी तरह के अड़चन आए और भाजपा का टिकट उनके खाते में आ जाए। वहीं रणजीत चौटाला पूरी तरह आश्वस्त हैं कि उनका इस्तीफा मंजूर हो जाएगा और 30 अप्रैल को विधानसभा में जाना महज एक औपचारिकता ही होगी। तो इस वक्त चुनावी माहौल में गर्मा गर्मी काफी ज्यादा फैली हुई है, किसको टिकट मिलेगी या किसको टिकट नहीं मिलेगी ये तो अब वक्त ही बताएगा। और हरियाणा की सियासत में इस वक्त अलग ही भूचाल आया भी दिखाई दे रहा है। हिसार लोकसभा से भाजपा प्रत्याशी रणजीत चौटाला के इस्तीफा मंजूर होने के बाद ही वह नामांकन दाखिल कराएंगे। खास बात यह है कि पंडितों ने नामांकन की तारीख भी इस्तीफे के फिजिकल वेरिफिकेशन के बाद की निकाली है, यानी 30 अप्रैल को रणजीत चौटाला विधानसभा में पेश होंगे और 2 मई को नामांकन दाखिल कराएंगे। हरियाणा में 29 अप्रैल को नामांकन प्रतिक्रिया शुरू हो, जो 6 मई तक चलेगी। 4 और 5 मई को नामांकन दाखिल नहीं हो पाएंगे क्योंकि इस दिन शनिवार और रविवार के कारण अवकाश रहेगा। वहीं भजनलाल परिवार अब भी आस लगाए बैठा है कि रणजीत के इस्तीफे में किसी तरह के अड़चन आए और भाजपा का टिकट उनके खाते में आ जाए। वहीं रणजीत चौटाला पूरी तरह आश्वस्त हैं कि उनका इस्तीफा मंजूर हो जाएगा और 30 अप्रैल को विधानसभा में जाना महज एक औपचारिकता ही होगी। तो इस वक्त चुनावी माहौल में गर्मा गर्मी काफी ज्यादा फैली हुई है, किसको टिकट मिलेगी या किसको टिकट नहीं मिलेगी ये तो अब वक्त ही बताएगा और हरियाणा की सियासत में इस वक्त अलग ही भूचाल आया भी दिखाई दे रहा है। हिसार लोकसभा से भाजपा प्रत्याशी रणजीत चौटाला के इस्तीफा मंजूर होने के बाद ही वह नामांकन दाखिल कराएंगे। खास बात यह है कि पंडितों ने नामांकन की तारीख भी इस्तीफे के फिजिकल वेरिफिकेशन के बाद की निकाली है, यानी 30 अप्रैल को रणजीत चौटाला विधानसभा में पेश होंगे और 2 मई को नामांकन दाखिल कराएंगे। हरियाणा में 29 अप्रैल को नामांकन प्रतिक्रिया शुरू हो, जो 6 मई तक चलेगी। 4 और 5 मई को नामांकन दाखिल नहीं हो पाएंगे क्योंकि इस दिन शनिवार और रविवार के कारण अवकाश रहेगा। वहीं भजनलाल परिवार अब भी आस लगाए बैठा है कि रणजीत के इस्तीफे में किसी तरह के अड़चन आए और भाजपा का टिकट उनके खाते में आ जाए। वहीं रणजीत चौटाला पूरी तरह आश्वस्त हैं कि उनका इस्तीफा मंजूर हो जाएगा और 30 अप्रैल को विधानसभा में जाना महज एक औपचारिकता ही होगी। तो इस वक्त चुनावी माहौल में गर्मा गर्मी काफी ज्यादा फैली हुई है। किसको टिकट मिलेगी या किसको टिकट नहीं मिलेगी, ये तो अब वक्त ही बताएगा। और हरियाणा की सियासत में इस वक्त अलग ही भूचाल आया भी दिखाई दे रहा है।